आजाए ये बाई लोग एक और T10 के मैच में कोसिस रहेगा अपना बेस्ट प्रेडेक्शन देखे एक बार फिर से आप लोग को बेस्ट रैंक चाहा हो ग्रेंडली को चाहा है दोस्तो एसमॉली को दोनों में प्रवाइड करने का मैच कि इन दो टीम के बीच में खेला मैच आपका खेला जाएगा दोस्तो 12 बच के 30 मिनट से T10 का मैच है आप 11 बच के 30 मिनट से ही रेडी रहना क्योंकि T10 के मैच में आपको पता है जो लाइन अप होता है जो प्लेइंग लेवन होता है वो 60 मिनट पहले ही आपके लिए आ जाता है तो आपको एन अफ टाइम न प्लेशन और कोन बॉलर कहां पर बॉलिंग करेगा और इस मैच का बेस्टीम क्या हो सकता है कोसिस करना दोस्तो लास्ट तक वीडियो वाच करने का जिसे आपको एक चीज दोस्तों किलियर हो पाएगा रॉमकार प्लियर मिस मत करना नहीं तो पूरा काम होई पर गरबर हो ज जाता है जिसमें आपको मेंली रवर का यूज किया जाता है जिसे बॉलर को अच्छा खासा बाउंस मिलता है और ऐसे पीछ पे हमेशा ध्यान रखिएगा बैट्समेन बहुत इंज्वाय करते हैं खूब रन करते हैं और यह टूनामेंट में दोस्तों आपको यही चीज दे मैंच का भी जिसको मैंने यहां पर मेंसन भी किया आप देखोगे यह मैंने 135 इसलिए कर दिया है क्योंकि कल के दिन इतना ज्यादा स्कोर लग रहे थे यार जो टीम आ रही थी 150 170 170 यह सदक मार रहा है वो सदक मार रहा है लगी नहीं रहे कि 10 ओवर का मैच हो रहा है लग रह बॉलर ज्यादा विकेट लेते हैं ऐस कंपेर टू इस्पिनर ठीक न यह चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है एबरेजे स्कूर आपका इस मैच का 135 रहेगा पुरा सा स्टाइट्स को और आप देखना चाहोगे तो आप यह भी देख सकते हो बेन्यू स्टाइट्स अभी टर्स का रिकॉर्ड हो गया बॉलर्स में आप देखोगे जो लास्ट 9 मैच हुए उसमें फास्ट बॉलर 22 विकेट लिये और स्पिनर सिर्फ 8 विकेट लिये और एक और चीज़ आप गोर करोगे मैने आपको लास्ट 9 मैच का बताया है इससे जानते हो एक और चीज़ पता चल रहा है कि इस टूनामें में बिकेट बहुत कम गिड़े और बात यही सही है बिकेट आपको एक बिकेट दो बिकेट इस तरह से मेली गिरते हैं ज्यादा तर बैट्स में तो खूब रन कर रहे हैं अप ये स्टाट्स के थूरू समझो किस तरह से हाँ पे 200 रनिंग हो रह आप देखोंगे 90 से नीचे अभी तक पूरे टूनामेंट में एक बार भी स्कोर नहीं गये एक बार भी नहीं दो 90 और 120 के बीच में चार बार गये हैं 120 और 150 के बीच में 12 बार और सबसे ज़्यादा 150 के उपर 19 बार जा चुका है इसको नी स्वार वही मैंने बता है हाई स्कोरिंग भेने हुए ठीक ना चलिए आगे बढ़ते हैं आप कुछ रीसेन मैचों भी देख लीजे जो इस ग्राउंड पे हुए है यह मैं आपको ज्यादा दिन पहले का नहीं बता रहा हूं 2 सितंबर का बता रहा हूं आपको यह लास् बैटिंग फर्च करने वाली टीम 152 रन इस मैच में भी आप देखिए बैटिंग फर्च करने वाली टीम 158 रन आपको एक मैच मिलेगा जिसमें आपको 150 से नीचे स्कोर है अधर चारो मैच में 150 से उपर है यह चीज मैंने आपको पहली बता दिया हाई स्कोरिंग भेनिव रहेगा ठीक ना आप यहां पर यह भी देख सकते हूं बिकेट किसको कितना मिला है पर मैच में पास्ट बोलर कितने लिए इस्पिनर कितने लिए मैं हट जाता हूं जिसे आपको पूरा किलियर दिखेगा ओके यह सलाइड को आप अच्छे से वाच कर सकते हैं हम आगे बढ़ते हैं और दोनों टीमों के प्लेंग लेवन पर आएंगे और साथी साथ अपना बेस टीम भी रेडी करेंगे आगे बढ़ने से पहले जिन भाईयों ने सर्मा फैंटीसी ग्रूप टेलिग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है जरूर कर लिजेगा टेलिग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए दो सबसे वड़ा बेनिफिट है पहला बेनिफिट आपको कोई प्रॉब्लम हो एक सिंगल कंफ्यूजन हो मेरा काम में उसको सॉल्व करना या आपके प्रॉब्लम को यार अपना प्रॉब्लम बनाके उसको मैनेज करके फिनिस करना चाहे हो match के regarding हो, चाहे combination के regarding हो, चाहे fantasy के regarding हो तो आप जुर सकते हैं और कोई भी सवाल हो, boat के माध्यम से आप मुझसे पूछ सकते हैं और इस match के आज चो मैं final team अभी video में दूँगा, उसमें कोई change मुझे करना होगा किसी player को last time में update करना होगा, या कोई new player खेल जाता है, उनका record देना होगा तो वो मैं आपको telegram पे share कर दूँगा, telegram channel का link आपको इसी video के नीचे आप description में देखो, वहाँ भी मिल जाएगा, description section में भी या इसी video का आप comment section में जाओ, और सबसे पहला comment आपको pin क्या हुआ मिल जाएगा, वहाँ से भी आप जवाइन कर से, ओके, चलिए है, कर लीजेगा, channel को नहीं subscribe किये हैं, YouTube channel को उसको भी आप कर दीजेगा अब चलिए आते हैं, सबसे पहले हम लोग playing level देख लेते हैं, दोसो, BID team के, इनके तरफ से आपको open batting करेंगे, ये अजाम, जो last match में open batting की है ये अजाम के साथ, आपको open batting करने आएंगे, केसे, बहुत ही best player है, केसे, केसे तो आपको balling भी करके देगा आप recent match दोखोगे इस player का, ऐसे आप यहाँ पे सभी player का recent match देख सकते हैं, last 5 matchों का, और इधर आपको सभी player का T10 का record मिल जाएगा, overall, क्या आप यह आज इनका देखना चाहोगे, तो recent match में इनों ने balling अच्छा किया है, एक match इनका batting से बहुत अच्छा गिया था, लेकिन batting से उतना भरोसा मत करना, balling से ज़्यादा बेटर है इधर आप इनका T10 का record देख सकते हो, 4 match में 49 run, 3 bicket, तो वही मैंने बताया, 49 आप देखोगे, एक ही match में 43 किये थे, अधर match में flop गया थे, के सिरका देखोगे, 91, 44, 18, 27, 2 bicket, इधर यह वाला flop गया था, last 5 match में इसमें 4 match जबरदस, T10 का record भी बहुत सांधार है, आप देखो इस खान को आपको किसी team में नहीं लेना है, एकदम clear, लेना है इसको, नहीं लेना है, इसको सीधा, एक तो दोसो, performance उस्तर का इनका रहा नहीं है, आप भरोसा नहीं कर सकते हो, यह player का problem क्या है न दोसो, एक तो consistent नहीं है, एक होता है कोई player, 10 match में 5 match में भी 30 से उपर score करता ह इनका यह चीज नहीं देखने को मिलेगा, और record भी देखोगे तो 7 match में आपको 49 run मिलेगा, ठीक ना, यहाँ पर थोड़ा editor साहिप से गलती हो गया है, यह 7 run होगा, 77 run नहीं हो, फिर इदर आओगे दोसो, आपको 8 समल खेल मिलेंगे, last 5 match इनका बहुत ही गंदारा है, drop करके आप चल सकते हो, record भी इनका उतना अच्छा नहीं है, T10 में, 8 match में सिर्फ 79 run है, यह डोस चेल, अब देखो इसका भी सेम हो ही problem रहा है, यह player है, बहुत अच्छा ओर लाउंडर, जब इनका आप T10 का record देखोगे तो ठीक है, 14 match में 225 run 6 wicket, ठीक ना, लेकिन recent match इतना गंदा गया है ना, 15 run, wicket नहीं लिए, 0 run, wicket नहीं लिए, 16 run, 36 run, wicketless, कुछ खास performance नहीं रहा है, तो यह कैसा option है, इनका selection हाई है, सभी लोग team में ले रहा है, लेकिन यह ऐसा option आपके लिए है, जिन पे आप ricks लेना चाहो किसी player पे, तो आप इस player पे ले सकते हैं, और drop करके, क्य लेकिन यह दोनों का selection अल्रेडी काम है, तो उसे combination के पे कोई फ़र्क नहीं परेगा, लेकिन जब आप high selection वाले player को drop करते हो, वहाँ पे आपका combination पे फ़र्क परता है, यह मिया खेल balling अच्छा करता है, recent match में थोड़ा सा batting से भी score कर रहा है, आप देखोगे 4 run, 14 run, 25 run, यह आप एक चीज बताता हूँ, मैं T10 का सब match वाच करता हूँ, एक एक चीज को देखता हूँ, यार, last 3 साल से T10 cover कर रहे हैं, पहला साल थोड़ी है, इनके बारे में न मैं एक चीज बताता हूँ, यदि दोस्तों इनके team के, filter यदि अच्छा से catching करें न, यह बंदा सभी match में बिकेट लेगा, आप देखोगे, यह balling खराब नहीं करते हैं, बहुत अच्छा balling करते हैं, लेकिन filter इतना इनके team के दोस्तों बेकार हैं कि catch तो उनसे होता ही नहीं है, इनके team के जितने भी filter है, का लिएगो मैं case share को छोड़ दू, इसके लबाद जितने भी filter है, बहुत ही बकवास filter है, और सबसे आदा catch इसी pillar का छुटता है, बॉलर यह बहुत अच्छा मुझे लगता है, wide line पे ज़्यादा तर balling करता है, cut लगके उपर उठता है और filter दोस्तों catch drop कर देता है, इसलिए इसको आप देखोगे, बिकेट नहीं मिला है, जब filter सही से catch किये हैं, तो द से यदि इनका luck अच्छा रहा है, और आपका luck अच्छा है, तो दोनों का combination जब मिलेगा ना, last होगा सिर्फ और सिर्फ, चलिए आगे बढ़ते हैं, और इनके कुछ और भी ballers देख लेते हैं, जैसे आपको मिलेंगे, A6000, बिकेट keeper है, बॉलर नहीं है दोस्तों, उतने मैच में देखोगे, तो कोई मैच में आपको बिकेट दिखेगा, यह नहीं, वही रीजन है कि मैं नहीं ट्राइ करना हूँ, नीचे आपको ए नबुदर, यह एक ऐसा baller मुझे मिला है, जो आने वाले मैच में अच्छा कर सकता है, थोड़ा सा इनको ना experience का कमी है, और regular balling नहीं करते हैं, आपको ट्राइ नहीं करना है, ठीक ना, किसी टीम में रही, आपको ट्राइ नीचे से करना है, दोस्तों, यह ऐसा baller मुझे दिख रहा है, कोई मैच आपको ऐसा नहीं मिलेगा, दोस्तों, जहाँ इनको balling दिया हो, और यह बिकेट ना लिया हो, consistent दोस्तों, बिकेट ले रहे हैं, बहुत अच्छे form में चलता है, ठीटेन में ज्यादा मैच का experience नहीं है, लेकिन 11 मैच में 11 बिकेट है, सभी मैच में 2-2 ओवर का balling करते हैं, जरूर पिक कर सकते हो, एक आदिर पे चाहो तो आप rix ले सकते हो, baller खराब नहीं है, power play में balling करता है, power play म किसी भी टीम का सबसे अच्छा player batting करता है, performance, तीन मैच खेलें तूर्णामिन में, तीनों मैच में एक एक बिकेट लेंगे, तो एक बिकेट लेंगे, नहीं तो आपका बिकेट लेस चाह सकते हैं, balling आपको दो ओवर का ये जरूर करेगा, ये power play में balling करता है, और ये जो ह अब बढ़ते हैं, सामे वाले टीम में, ठीक ना, सामे वाले टीम का भी playing level, इनका थोड़ा आप bench player देख सकते हो, यदि कोई bench player खेल जाए, जैसे के मायर है, जो open batting करते हैं, और एक ओवर का balling करते हैं, ऐसे पिटाते हैं, और run भी इन से नहीं लगता है, ये भी अच्छे batsmen तो मैं नहीं बोलूँगा, क्योंकि consistent इनको chance नहीं दिया गया है, चोट की वज़े से ज़्यादा तर बाहर ही बैठे रहते हैं, ये भी कुछ खास नहीं है, ना से एक ऐसा baller है, जिस दिन आपको खेलते हुए मिलेगा, focus जरूर करना, क्योंकि एक ऐसा player है ये, जो आपक भी कर लेता है, मैं बता रहा हूँ, यदि ये खेलेगा आपको लेना जरूर है, आपका बहुत बड़ा trump card player ये रहेगा, जिस दिन भी खेले, इस match में खेले या, जब कभी भी इस tournament में आपको खेले, focus जरूर रखेगा, ठीक ना, मैंने बता है, आपका trump card player जरूर रहेगा, चलिए आते हैं सामने वाले team का, इनके तरफ से आपको दोसो, ICCBI के तरफ से open batting करेंगे, आई हुसेन, आई हुसेन के साथ आपको साफी batting करते आएगा, आई हुसेन एक और launder player है, consistent आप देखोगे, सभी match में आपको bicket लेते हुए दिखे है, batting उतना अच्छा नहीं है, लेकिन सामने इस बार कम जो team है, batting से भी जबरदस करके जाएंगे, आई साफी इनके साथ open batting करते हैं, ये भी दोस्तों आप देखोगे, consistent आपको, आई साफी ने batting से score किया, और balling भी recent matchों में, काफी match में इन्होंने अच्छा कासा balling किये हैं, ये भी आपके लिए एक must important bick हैं और captain bc भी आप try कर सकते हो, इसके बाद आपको ए घानी 200 नीचे आएगा, ठीक ना, ए घानी ये भी आपको top order में batting करता है, साथी साथ 200 धियानक ना, top order में batting के साथ साथ ही आपको balling भी कर रहे हैं regular, ठीक ना, batting से देखोगे 26 run, इसमें balling से 2 wicket, इसमें batting से 51 run, that इसमें लास्ट चुप, 4 match का मैंने record लिखा है, इसमें एक match में batting से बहुत अच्छा है, और एक match में balling से भी तगरा गया है, important या रहेंगे simple word में बोलू, ले लेना, ठीक ना, ले लेना 100% अच्छा कर लेगा, ये जो सी बहतरीन bats मैंने, उसके साथ साथ ये balling भी अच्छ अब इनको consistent chance दे रहें और अच्छा कर रहें, इतर आप T10 का record भी देखोगे, तो बहुत अच्छा है, इनका T10 में बहुत बढ़िया performance है, एम चीमा, इस team का एक बहुत अच्छा, दोस्तो, solid bicket keeper batsman है, मिली आपको bicket keepering करते हुए दिखते हैं, लास्ट पांच मैच भी जव बरोसा मत करना, batting उतना अच्छा नहीं करता है, balling भी average है, सभी मैच में दो over ये नहीं करता है, करेगा भी तो आपको एक over करेगा, नहीं तो दोस्तो, एक over भी ना करें, बस एको, ऐसी fielding करके चला जाएगा, ठीक ना, मिली जो इस team के baller रहेंगे, आई हुसें, जो आपक over 2 और 5, कि जो सी, मेली 200 balling जादा करते नहीं है, एक over जाद से जादा team इनको दे सकती है, उससे जादा नहीं देगी, अब इनके main ballers पे आगे बढ़ते हैं, इनके main baller में आई हमजा है, जो confirm आपको 2 over का balling करेगा, middle phase में balling करने आता है, over number 7 और over number 10 आपको balling करता हुआ मिल इस्टेंट बिकेट लिए है, must important है आपके लिए, एसिंग लेना नहीं है, खेले तब भी, आई जदरान मुझे उतने अच्छे लगते नहीं है, इप सैंस स्टार्टिंग के ना, दो मैच में इनको balling किया था, और दोनों मैच में बिकेट लिए थे, पर इसके बाद इनको खेला था, जहां पर इनको balling नहीं दिया गया था, और कल के लिए दिन जो last match भी हुआ था, इसमें भी उतना खास इनका performance नहीं गया था, तो आप drop कर सकते हो, या एक player में बताना चाहूंगा, थोड़ा focus रखना यदि ये खेले तो, के हुसें, first match, बिकेट लिस कहते लेकिन दो अभर का पूरा balling किये थे, मैंने इनका balling देखा है, मुझे पसंद आया है, TL में यदि ये खेले, तो आप एक दो team में क्या होता है, try कर लेना, loss नहीं करोगे, इनके फिरा में आप loss नहीं करोगे, tension अप लेना, okay, record आप इधर देख सकते हो, सभी player का, ज्यादा match का, य mission match का है, और इधर आपको overall titan का record मिल जाएगा, ठीक ना, अभी तक जिन भाई, उन्हें टेलिग्राम को नहीं ज्वाइन किया है, कर लिजेगा, भाई लोग, ठीक ना, टेलिग्राम चैनल का link आपको इसी वीडियो के नीचे, description section में भी मिल जाएगा, और टेलिग्राम का link दोस्तों आपको इसी वीडियो के नीचे comment section में आप चाओ, सबसे पहला comment pin क्या हुआ मिल जाएगा, वहाँ से टेलिग्राम को जरूर जुट जाएगा, और जो भी final combination update करके दो, उसी के साथ play कर लिजेगा, ठीक ना, चलिए final team हम लोग देख ले अपना, आपके सामने final team आ गया है, अब देखो final team में क्या combination मैंने आपके लिए ready करके रखा है, फिकेट कीपिंग से एम चीमा को मैंने रखा है, ठीक ना, आपको clear नहीं दिख रहा है, मैं हूँ ना, clear आप दिखाते है, जूम कर देता हूँ, अब मुझे लगता है clear होगा है ना, फिकेट कीपिंग से से एम चीमा, रख लेना, बैटिंग सिक्षन से घानी और केश सेर को रख लेना, और captain मैंने केश सेर को दिया है, क्योंकि बहुत अच्छा बैटिंग से form में चल रहा है, और balling भी दो बर करके देख, और launder सिक्षन से ए दो स्टेल मैंने रखा ज़रूर है, बट इसके जग आई साफी को भी आप चाहो तो BC या captain दे सकते हो, एक दो टीम में, फिर मैंने ओ लाunder सिक्षन से जोसी तो यार रहेंगी ही रहेंगे, और इधर से मैंने है बुल्ला को रखा है, जो सामने वाली टीम का देथ बॉलर है, और कोई मैच ऐसा नहीं रहा है, जिसमें ये जाता है, आई अमज जाहिए, लेना इंपोर्टेंट है, और के उसें जैसा मैंने बताया, मेरा ट्रॉम कार्ट पिलियर रहेगा, सबसे कम सलेक्षन इसी का है, बस उमीद किजिएगा, खेल जाए, ना खेलेंगे तो फिर ट्रॉम कार्ट पिलियर चेंज करना परेगा, ठीक झाल्बाई।